नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं समोसा की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल है, जो कि आप एक ही बार में आठ समोसा बनाकर तैयार कर सकते हैं। ऐसा तरीका लेकर आई हूँ मैं और बनाना बहुत ही सिंपल आसान है। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर देखिए, एक कप मैदा लिया है और मैदे में मैंने दो चम्मच डाला है सूजी और एक चम्मच डाला है घी। ये शुद्ध देसी घी है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज कर सकते हैं। और मैदे में घी को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। पहले अच्छी तरीके से इसको मसल मसल कर अच्छे से, ये देखिए इस तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। तो आप इस तरीके से समोसा बनाएंगे ना तो अपना तरीका भूल जाएंगे। ये इतना आसान है और मिनटों में समोसा बनकर तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए इस तरीके से मसल मसल कर मैदा है और घी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा डो बना लेंगे। ना ही ज़्यादा लूज रखेंगे और ना ही ज़्यादा टाइट, बस मीडियम सा इसका डो लगा लेना है। और इसको छोड़ देंगे रेस्ट पर 10 मिनट के लिए। तो आप इस तरीके से ना समोसे एक बार ज़रूर से बनाकर देखना, बहुत ही सिंपल है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। आप एक एक चीज़ बिल्कुल बारीक तरीके से समझना। तो मेरा आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो डो को रेस्ट रेस्ट पर रख दिया मैंने। आगे की स्टफिंग की तैयारी करते हैं। तो चार मीडियम साइज़ के आलूओं को उबाल कर मैंने ठंडा कर लिया है और उनका छिलका है जो निकाल दिया है। एक चम्मच डाला है तेल। तेल में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरो जीरा है जो बिल्कुल अच्छे से चटकने देंगे। तो इसमें मैंने डाला है प्याज। तो आप प्याज को पूरी तरीके से स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने प्याज को डाला है क्योंकि इस टाइम पे मेरे पास मटर नहीं है, तो मटर की जगह मैंने प्याज का यूज कर लिया है। और इसमें डाला है आधा चम्मच हींग और मिर्ची डाली है तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो मिर्च का मैंने अच्छे से यूज किया इसमें क्योंकि स्टफिंग है जो बिल्कुल अच्छे से चटपटी सी होनी चाहिए। तो इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, धनिया, साबुत धनिया डाला है। और अब इसमें डालेंगे हल्का सा मतलब पीसी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच धनिया पाउडर। ये मिर्च है जो लाल वाली है, कश्मीरी लाल मिर्च है, बस कलर के लिए डाली है क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च और कूटी हुई लाल मिर्च डाली है। और आलूओं को डाल देंगे और मसाले में आलू बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे।
तो जो कोई मोटा टुकड़ा है इस तरीके से दबाते जाएँगे आलू को और अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला है आलू में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। और फीलिंग है जो ये बिल्कुल चटपटी सी बना रही हूँ मैं। आप मसाले हैं जो कम या ज़्यादा, कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चुटकी डाली है मैंने हल्दी पाउडर, एक चुटकी ही डाली है, ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे। और इसमें बाद में नमक डाल देंगे, आधा चम्मच के करीब नमक डाला है मैंने। और नमक डालने के बाद भी बिल्कुल अच्छे से इसको एक बार चला लेंगे। तो नमक बाद में ही डालें, क्योंकि नमक डालने से आलू पानी छोड़ने लगते हैं, इसलिए नमक है जो मैंने बाद में डाला है। और स्टफिंग को ठंडा होने देते हैं, तो तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो डो को देख लेते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ नमक और अजवाइन। आप ये पहले भी डाल सकते थे, तब इसका डो लगाया था, तो मैंने इसमें अब डाला है क्योंकि ये मैंने बस रफली है जो डो बनाकर रख दिया था। अब इसको अच्छे से सेट करेंगे, इसको मसल मसल कर बिल्कुल अच्छे से चिकना करेंगे दोबारा से। तो देखिए मैं इसको बिल्कुल अच्छे से चिकना करूँगी मसल मसल कर, और इसको दो पार्ट में। और ये देखिए इसको इस तरीके से मसल मसल कर बिल्कुल अच्छे से चिकना करेंगे। और अजवाइन डाला है मैंने आधा चम्मच के करीब। अगर आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इसको बिल्कुल हटा सकते हैं और खाली नमक से ही बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से चिकना कर लिया है। और दो बड़ी लोई है जो, और इसकी दो बड़ी सी लोई बनाई है मैंने। और इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। और ये रोटी है जो बिल्कुल ना ही ज़्यादा पतली बेलेंगे और ना ही ज़्यादा मोटी। तो मैंने इसकी एक बड़ी सी रोटी बेल ली है। और ये देखिए इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग की है ताकि एक ही बार में हमारे आठ समोसे बनकर तैयार होंगे। तो बीच से कट लगाया और फिर इधर से और फिर बीच में से इस तरीके से। तो ये देखिए आप क्या करेंगे, इसके ऊपर आलू की फीलिंग रखेंगे, एक डेढ़, एक से डेढ़ चम्मच जितना आराम से आ जाए। तो सभी पार्ट पर इसी तरीके से रख लेंगे आलू की फीलिंग। तो इस तरीके से आप समोसे हैं जो ज़रूर से बनाकर देखना, बहुत ही आसान है और मिनटों में बनकर तैयार हो जाते हैं ढेर सारे समोसे। तो अब क्या करेंगे, पानी लगाएँगे इनके चारों तरफ अच्छे से ताकि फ्राई करते टाइम ये फटे ना। तो ये देखिए पहले नीचे से इसको अच्छे से बंद करेंगे।
और ये फिर फिर जो ऊपर का पार्ट है ये इसको बिल्कुल नीचे की साइड लेके जाएँगे और साइड से भी अच्छे से इसको इस तरीके से दबाकर बंद कर देंगे। तो पानी ज़रूर से लगाएँ। तो पानी लगाने से क्या होगा, ये फटेंगे नहीं। और ये देखिए बिल्कुल सिंपल है समोसे बनाना। तो इस तरीके से समोसे बनाकर देखना। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना है। तो एक और आपको मैं बनाकर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए ध्यान से देख लेना और इसी तरीके से समोसे हैं जो बनाना। पहले नीचे का पार्ट है जो बंद करेंगे और फिर ये ऊपर का है जो नीचे तक लेके जाएँगे इस तरीके से। तो समोसे हैं जो ये इसी तरीके से सभी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आपको मेरा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लग रहा है तो लाइक करें वीडियो को और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो इसी तरीके से सभी समोसे हैं जो बनाकर रख लेंगे। और ये देखिए सभी समोसे हैं जो मैंने बना लिए हैं, आठ समोसे बने हैं एक ही रोटी से। और साथ ही है जो मैंने रिफाइंड ऑयल है जो गर्म होने के लिए रख दिया था। और मीडियम फ्लेम पे समोसे को तलेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं तलेंगे। और ये थोड़ा सा है जो ज़्यादा गर्म हो गया था और फिर मैंने गैस का फ्लेम है जो बंद कर दिया था। तो अब है जो मीडियम फ्लेम किया है मैंने और मीडियम फ्लेम पे तलेंगे इसको आठ से दस मिनट के लिए। तो हाई फ्लेम पे नहीं पकाएँगे समोसे को, क्योंकि ऊपर है जो बबल आने लगेंगे और लो फ्लेम पे ही पकने देंगे। तो मैंने एक ही रोटी से बनाए हैं ये आठ समोसे और जो बाकी की एक लोई बच गई है उसकी है जो नमक पारे बना लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई किया है मैंने और ये देखिए इसके ऊपर है जो हल्का सा कलर आने लगा है। तो ये समोसे बनाने में भी आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये देखिए अभी इनको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। और जो मैंने एक लोई बचा कर रखी थी उसकी मटर है जो नमक पारे उनकी कटिंग करके ये डाल दिए हैं। तो समोसे की रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बता। और आप भी इस तरीके से समोसा है जो ज़रूर से बनाकर देखना और आप इसे टमाटो केचप या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.